Good morning student आजम इंदी का chapter 9 ओडम को पढ़ेंगे भारत को त्योहारों का देश कहा जाता है यहाँ वर्स भर त्योहारों की धूम रहती है मतलब हमारा जो भारत देश है इसे त्योहारों का देश कहा जाता है क्योंकि इसमें बहुत सारे त्योहारों को हम celebrate करते हैं मनाते हैं यहां verse भर यानि कि verse भर मतलब एक verse में पूरे verse भर बहुत सारे त्योहार इसमें आते हैं और जिसको हम मनाते हैं यह त्योहार जन जीवन में चेतना एकता तथा उत्सा का संचार करते हैं यह त्योहार जो हैं वह लोगों में चेतना एक ता एक साथ रहने का उत्सा का इस तरीके का भाव देते हैं दक्षिन भारत के केलर राजी का एक विशे इस्तिवार है दक्षिन भारत में एक केलर नाम का राजी है जिसमें एक विशे इस्तिवार आता है जिसे हम बोलते हैं ओडम जब लगाता तीन मा की बारिश के पश्चात आकाश नीला और स्वच्च हो जाता है तालाबों और जीलों में जलकी मात्ता बहुतायत में हो जाती है कमल और लिली के पुस्पत पूरे सौंदर के साथ खिलकर महकने लगते हैं तब फसलों के घर आने के उपलक्ष में ओडम का त्योहार श्रावण मास में मनाया जाता है जब बहुत बारिश होने के बाद कमल लिली ये सब फूल खिलते हैं अपनी सौंदरता को विखेडते हैं फसलों के घर आने के उपलक्ष में और जो फसले हैं वो घर आने वाली होती हैं उसके उपलक्ष में ये उड़म का त्युहार सावन के महीने में मनाया जाता है श्रावन मास में मनाया जाता है मल्यालम में इस मास को चैत मासम कहते हैं मल्यालम एक भासा का नाम है जो केरल में बोली जाती है तो उस भासा में इस मास को चैत मासम कहते हैं इस समय ऐसा लगता है मानो प्रक्ति ओडम के स्वागत की तैयारी कर चुछ की हो मतलब ओड़म आने वाली है तो उस समय इस तरह की हमारा नीचर हो जाता है प्रकृति हो जाती है कि वो इसका वेलकम कर रही है उसका स्वागत कर रही हो प्रतिक तोहार के साथ कोई ना कोई कथा अवश जुड़ी होती है जब भी कोई तोहार आता है तो उस तोहार से कोई ना कोई कथा जुड़ी होती है जैसे हमारी जद दिवाली आती है तो दिवाली में उसकी एक कथा जुड़ी होती है दिवाली मनाते हैं उसी तरीके से जितने भी तोहार आते हैं उन सबकी भी एक कथा उस तोहार से जुड़ी होती है उसी तरह ओडम की भी एक कथा है ओडम के साथ राजा महाबली की पौराणिक कथा जुड़ी है पुरानिक मतलब पुरान से संबंदिक ये कथा जुड़ी हुई है प्राचिन काल में यान कि बहुत समय के पहले की बात है प्राचिन काल में महावली नाम का एक राजा केरल राज में राज करता था पुराने समय में प्राचीन का समय में बहाँ बली नाम के जो राजा थे वो उस केरल राज्य में राज करते था मतलब वो वहाँ के राज्य थे वो उसमें अपना राज्य करते थे राज करते थे उसके राज्य में चारों सुक श्रमद्दी फैली हुई थी मतलब रोज जो लोग थे वो उसके राज्य में खुश थे, जो प्रजाती बहुत खुश थी, श्रमद्धी फैली हुई थी, मतलब धन की भी कमी नहीं थी लोगों के पास, महाबली अत्न पराक्रमी थे, और जो वो महाबली थे, वो राजा थे, वो भी बहुत पराक्रमी थे, मतलब वीर थे, उनके अंदर बहुत शक्ती थी, तागतवर थे उसने अपने पराक्रम से प्रत्वी और पाताल लोग का स्वामी बनने के पश्षात आकास की और अपना अधिकार बढ़ाना प्रारम कर दिया उन्होंने प्रत्वी यानि कि धर्ती और पाताल दोनों का ही वो अपने स्वामी बन गए थे उसके बाद उन्होंने आकास की ओर अपना अधिकार बढाना प्रारम कर दिया आकाश को भी वो अपना अधिकार जमाने की कोशिश करने लग देवराज इंद की प्रातना पर भगवान विश्णु ने वामन रूपधारण करके महावली को पाता लोग बेज दिया देवराज इंद्र की प्रातना पर देवराज इंद्र ने जब भगवान विश्नु से प्रातना की तो उन्होंने वामन रूप दारण करके महाबली को पाता लोग भेज दिया राजा महाबली की प्रातना से प्रशनोकर भगवान विश्णू ने उन्हें वर्स में एक बार प्रत्वी पर अपने राज्य में आने का आशिरवाद दिया तो केरलवासियों का द्रड विश्वास है कि पित्व वर्स राजा महाबली तिरू ओडम के दिन अपने राज्य में आते हैं इस दिन महलाएं उनके स्वागत में अपने घरों के प्रवेज दुआर को विविन प्रसकार से सजाती हैं और रात्री में दीप जलाती हैं ओडम आ आनन्द और उल्लास का पर्व है यह पांच दिनों तक मनाया जाता है पहले दिन घर की लिपाई, पुताई तथा पास पडोस को सुक्ष किया जाता है सब घरों के आंगन रंग बिरंगे फूलों से बनी, रंगोली से सजाई जाते हैं जिसे पुकलम कहते हैं इसकी सजावट में परिवार के बच्चे, बुड़े सभी उस्सापूर्वग योगदान देते हैं मतलब उनकी सहाईता करते हैं जब यह सजावट होती है तो बच्चे भी उनकी सहाईता करते हैं सजावट में बुड़े भी सहाईता करते हैं घर के सबी मेंबर मिलके अपने घर की सजावट करते हैं विश्णु और महाबली की मूर्तियों को रखकर दीप पूजन किया जाता है विश्णु भगवान की भी मूर्ति रखकी जाती है और जो वहां के महाबली थे उनकी भी मूर्ति को रखकर उनका दीप पूजन दीप चल पारिवारिक जनों के मिलन पारसपरिक प्रेमव सहियों का पर्व है इस दिन बाहर गए लोग वापस लोट आते हैं तथा मिल जुलकर तिवार मनाते हैं जो भी लोग अपने घर से बाहर गए होते हैं वो इस दिन अपने घर वापस आते हैं और अपनी फैमिली और अपनी परिवार के साथ ये तिवार को मनाते हैं सभी नए कपड़े पहनते हैं इस दिन सब लोग नए कपड़े पहनते हैं दोपहर के समय सब केले की पत्तों पर बोजन करते हैं यहां केले की पत्ते पर बोजन करना पवित्र माना जाता है ओडम के दिन भोजन में विविन प्रकार के वियंजन और पकवान तयार होते हैं इनमें चावल, दाल, पापड, सामवर, खिचडी, उत्पपरी, पयाने की पकोडी पाइसम मतलब खीर, आदी मुख्य है धान, नारियल और केला, केरल की मुख्य फचले हैं केरल के मुख्य फचले कौन सी हैं? धान, नारियल और केला यहां के विविद, पकवान और वियंजन इसी से बनाए जाते हैं ओडम के दिन खेल और मनोरंजन के अनेक कारिकरम आज़ोजित किये जाते हैं बालिका एवम इस्तियां समू में नित्ट करती हैं जो छोटी बच्चियां होती हैं और जो लेडीज होती हैं वो ग्रुप डांस करती हैं एक साथ मिलकर नित्ट करती हैं डांस करती हैं गाओं वा नगरों में अनेक प्रकार की खेल प्रत्योग गिताएं आज़ोजित की जाती हैं गाउं में, शहरों में, नगरों में, अलग-अलग तरे के खेल की प्रत्योगिताएं वाजयोजित की जाती हैं, competition होते हैं खेलों के, जिन में नौका दोड सरवादिक लोपरी है, इसमें नौका दोड़ है वो सरवादिक लोप्री है यह बार भूता नाम अकिस्थान पर होती है वहां का एक इस्थान है बार भूता नाम अकिस्थान वहां पर यह होती है दूर दूर से सरपा कार नौकाएं पंपा नदी के तरड़ लाई जाती है सबसे पहले नौकाओं की पूजा होती है इस सर्प नौका दोड के लिए ग्राम वासी वर्स भर नौकाओं तयार करते हैं प्रत्य गाओं के लोग अलग अपनी अपनी नौका लेकर आते हैं गाउं के सभी वर्गों के लोग अपनी नौकाउं में गर्व के साथ बैठते हैं परमपरागत यानि की परमपरा के अनुसार जैसे पुराने समय से जो परमपरा चली आती है उसी के अनुशाग पोशाकें पहने नौका गीद गाते हुए लोग अपने चप्पू को मतलब जिससे नाव चलाई जाती है को एक विशेश ताल के साथ चलाते हैं दोड में विजेता टीम को पुरुस्कत किया जाता है, जो टीम आगे निकल जाती है उसको पुरुस्कत किया जाता है, नवका दोड को देखने के लिए देज विदे से बड़ी संख्या में परियटक आते हैं, दूर-दूर से लोग आते हैं, माना जाता है कि तिरु ओडम के तीसरे दिन महा बली अपने लोग लोड जाते हैं इसलिए तिरु ओडम के दिन बनाई गई कलाकरतियां तीसरे दिन हटा दी जाती है जब ओडम का दिन आता है तो उससे एक दिन पहले सजावट की जाती है तो तीज़े दिन उस सजावटों को हटा दिया जाता है क्योंकि वह महाबली के अपने लोग लोट जाने के समय आ जाता है तो उनको उन जो कला करतियां बनाई जाती है उससे तीज़े दिन हटा दी जात केरल वासी बीते हुए ओडम की मदुर यादों में तता आने वाले ओडम की पतिक्छा में पुने खुशीशे अपने कार्यों में लग जाते हैं तो ये चैप्टर हमारा यहां पर फिनिश होता है इसका जो एक्सरसाइज वर्क है वो मैं आपको सेंड कर दूंगी टेक्सबु में करना है थेंक यू